प्रिय विद्यार्थियों, अपन पढ़ रहे हैं ठोस अवस्था सॉलिड स्टेट, और उसमें अपन आज पढ़ेंगे क्रिस्टलों का एक्स किरणों का विवर्तन, X ray diffraction by crystals. X किरणों की सहायता से क्रिस्टलों की आंतरिक संरचना के बारे में ज्ञात किया जा सकता है। एक्स किरणें प्रकाश व ध्वनि की भांति तरंग गति से चलने वाली ऊर्जा की किरणें होती हैं, जिनकी कम तरंग दैर्ध्य वेवलेंथ का मान लगभग दस ten raise to minus eight के क्रम की होती है। किसी क्रिस्टल की सतह प्लेन्स एक्स किरणों के प्रति बिल्कुल ऐसा व्यवहार करती हैं जैसा कि कोई समतल दर्पण प्रकाश की किरणों के प्रति करता है। Bragg equation. W H Bragg एवं उसके पुत्र डब्ल्यू एल ब्रैग ने 1912 में क्रिस्टलों द्वारा एक्स किरणों के विवर्तन का सरल स्पष्टीकरण दिया। उनके अनुसार जब किसी क्रिस्टल पर एक्स किरणों का पुंज टकराता है तो उसका प्रत्येक परमाणु उसी तरंग दैर्ध्य वाले प्रकीर्णित प्रकाश के स्रोत के रूप में कार्य करता है। उन्होंने एक्स किरणों के तरंग दैर्ध्य और जालक तलों के बीच की दूरी में एक संबंध स्थापित किया। क्रिस्टलों में परमाणु अथवा आयन एक क्रमबद्ध व्यवस्था में रहते हैं, अतः उनके तलों पर एक्स किरणें बिल्कुल उसी प्रकार परावर्तित हो जाती हैं जिस प्रकार प्रकाश की किरणें समतल दर्पण से परावर्तित होती हैं। इस डायग्राम में जैसा मैंने दिखाया आपको बेटा, A A dash, B B dash और सी सी डैश आदि समान दूरी पर स्थित किसी क्रिस्टल के जालक तल लैटिस प्लेन अथवा ब्रैग तल ब्रैग प्लेन्स हैं, जिनके बीच की दूरी डी है। माना कि लैम्डा तरंग दैर्ध्य की एक्स किरणें, उनका पुंज पी तल ए ए डैश पर बिंदु क्यू पर तथा बी बी डैश पर बिंदु आर पर टकराता है और परावर्तित होकर क्रम से क्यू डैश व आर डैश की दिशा में चला जाता है। क्यू क्यू डैश तथा आर आर डैश एक दूसरे के समानांतर हैं, अतः पी आर बी तथा पी क्यू ए और परावर्तित कोण Q dash Q A dash और R dash R B dash एक दूसरे के समान होंगे। माना इस कोण का मान थीटा है और अब यदि दोनों तलों पर लंब परपेंडिकुलर हो और एक्स और वाई दोनों परावर्तित किरणों पर लंब हो तथा दोनों परावर्तित किरणें क्यू क्यू डैश तथा आर आर डैश के मध्य का पथांतर Q R equal to Q R Y minus Q X, path का डिफरेंस होगा बेटा।
Q X is equal to Q N, तो पथांतर हो जाएगा Q R Y minus Q N is equal to N R Y is equal to two R Y, तो R Y is equal to D sine theta. तो पथांतर क्या आ गया, टू डी साइन थीटा। यदि पथांतर तरंगदैर्ध्य का गुणांक हो तो परावर्तित किरण का संपोषी व्यतिकरण होगा, अतः अधिकतम तीव्रता वाली एक्स किरणों के लिए two D sine theta is equal to N lambda. यहाँ एन एक पूर्णांक अर्थात one two three dash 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 में कोई संख्या हो सकती है। इस समीकरण को ब्रैग की समीकरण, ब्रैग इक्वेशन कहते हैं। साइन थीटा का मान एक वन से अधिक नहीं हो सकता, अतः उस स्थिति में दो तलों के मध्य की दूरी कम से कम होगी two D minimum is equal to N lambda और D minimum is equal to N lambda by two. क्रिस्टलों की संरचना का निर्धारण। एक्स किरण विवर्तन द्वारा किसी क्रिस्टल के अलग अलग फलकों से इन सतहों के बीच की दूरी ज्ञात कर लेते हैं और इस प्रकार क्रिस्टल की पूर्ण संरचना के बारे में हमें जानकारी मिल जाती है। इसके कई प्रयोग की विधियां हैं इसमें, जैसे ब्रैग की विधि, ब्रैग मेथड, घूर्णी क्रिस्टल विधि, रोटेटिंग क्रिस्टल मेथड, पाउडर विधि। इन सबसे हम क्या करते हैं बेटा, क्रिस्टल की संरचना का मान, लाउ विधि है एक, उससे हम अलग अलग क्रिस्टल में किस किस तरह के आयन परमाणु उपस्थित हैं ये मालूम कर सकते हैं। अभी हम आपको आगे पढ़ाएंगे कि एक घन इकाई कोशिका में कणों का निर्धारण, determination of particles in a unit of cubic cell. इसकी अपन बात करेंगे बच्चों कि ये जो इकाई होती है, यूनिट सेल होती है, उसी के थ्री डी में मल्टीप्लिकेशन से हमें क्या मिलता है बेटा, पूर्ण क्रिस्टल मिलता है। इसके बारे में अपन डिटेल से आगे पढ़ेंगे।